गर्मियाँ आते ही हर घर में कुछ और बने या ना बने, aam ka achar ज़रूर बनता है और ये aam ka achar हमारे नानी दादी के टाइम से चलता आ रहा है। लेकिन आजकल लोग aam ka achar बनाने में थोड़ा सा आलस करते हैं, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। aam ka achar banana बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे मैंने करीब हाफ के जी आम लिया हुआ है, मतलब कटने के बाद ये हाफ के जी है और मैंने मार्केट से ही आम को कटवा लिया था क्योंकि मेरे पास आम काटने वाला जो सरौता होता है वो नहीं है। तो आप चाहें तो गुठलियाँ अगर आपको नहीं रखनी है तो आम को नाइफ से घर पे भी कट कर सकते हैं, क्योंकि मैं गुठलियों वाले आम की अचार डालती हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे इसे मार्केट से कटवाया है। और यहाँ पे जो भी सीड्स वगैरह थे या जो भी गंदगी थी वो मैंने निकाल ली है। तो आपको यहाँ पे जो आम के गुठलियों में सीड्स वगैरह होती है ना, वो निकाल के साफ़ कर लेने हैं और इसे दो तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है। और यहाँ पे दो तीन पानी से अच्छे से वॉश करने के बाद मैं इसे एक स्ट्रेनर में निकाल लूँगी। तो आम को आपको सोक करके नहीं रखना है, आपको दो तीन पानी से अच्छे से वॉश करके स्ट्रेनर में निकाल लेना है। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे छः से सात घंटे के लिए इसे पंखे में सुखा लिया, साथ ही साथ आधे घंटे की धूप भी मैंने इसको दिखा दी है। तो हमारे जो आम के पीसेस हैं वो अच्छी तरीके से सूख चुके हैं। तो इन्हें आप थोड़ी देर के धूप और दिखा सकते हैं, बस इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो चलिए अब बना लेते हैं अचार के लिए मसाला। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले लिया हुआ है दो टेबलस्पून ब्लैक मस्टर्ड सीड और इसे डाल देंगे एक पैन में। साथ ही साथ ढाई टेबलस्पून येलो मस्टर्ड सीड को भी मैंने पैन में डाल दिया है। अब इन्हें थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, तो बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा, नहीं तो इनमें कड़वाहट आ जाएगी। तो एकदम मतलब अच्छा गर्म हो जाए बस वैसे में इसे हमें निकाल लेना है। और जब भी रोस्ट करें लो फ्लेम पे रोस्ट करें। अब उसी पैन में डाल देंगे एक टेबलस्पून साबुत धनिया, एक टीस्पून मेथी और एक टीस्पून साबुत जीरा। अब इन्हें भी हमें लो फ्लेम पे रोस्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मस्टर्ड सीड को अलग रोस्ट करना है और ये चीज़ें हम एक साथ रोस्ट करेंगे क्योंकि हर मसाले का रोस्ट करने का टाइम अलग होता है। तो यहाँ पे जैसे ही ये रोस्ट हो जाए वैसे ही गैस को ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे एकदम एक पिंच जितना हींग, क्योंकि ये हींग काफ़ी अच्छे फ्रेगनेंस वाला है, मतलब वो साबुत हींग जो आती है वो मैंने ऐड की है, तो इसमें अच्छी खुशबू है। तो बस यहाँ पे सारी चीज़ें रोस्ट हो चुकी हैं, तो इसे भी मस्टर्ड सीड में ही निकाल लेंगे, मतलब उसी प्लेट में निकालेंगे जिसमें हमने मस्टर्ड सीड निकाल रखे थे। अब इन्हें ठंडा होने के बाद हमें मिक्सर जार में इन्हें ट्रांसफ़र कर लेना है और इन्हें कर लेना है कोर्सली ग्राइंड। तो याद रखिएगा बिल्कुल महीन पाउडर इसका नहीं बनाना है, हमें इसे कोर्सली ग्राइंड करना है। तो यहाँ पे इन मसालों को मैंने कोर्सली ग्राइंड कर लिया है।
अब इन्हें ट्रांसफ़र कर लेंगे एक प्लेट में और इसमें ऐड करेंगे करीब एक टीस्पून जितना हल्दी का पाउडर, आधा टीस्पून तीखी लाल मिर्च का पाउडर और एक टेबल स्पून मैं ऐड कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। आधा टीस्पून मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ कलौंजी यानी कि मंगरेला और आधा टेबल स्पून मैं ऐड कर रही हूँ सौंफ, आधा टेबल स्पून मैं ऐड कर रही हूँ अजवाइन। सारी चीज़ों को कर लेंगे मिक्स और हमारे ये अचार का मसाला बिल्कुल हो गया है रेडी। अब यहाँ पे अचार का मसाला रेडी करने के बाद एक पैन में डाल देंगे करीब दो तिहाई कप जितना मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल और इसे अच्छा गर्म हमें कर लेना है। मतलब हल्का हल्का सा धुआँ उठने लगे इतना गर्म करना है हमें इसे। तो बहुत ज़्यादा भी गर्म नहीं करना है, इतना गर्म करना है कि इसमें से जो एक स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है वो निकल जाए। और इसे डाल देंगे कढ़ाई में और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पे जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे अचार वाला मसाला। तो यहाँ पे ऑयल को पूरा ठंडा नहीं करना है, ऑयल थोड़ा गर्म ही रहे उसी टाइम हमें ये अचार का मसाला उसमें ऐड करना है, ताकि हल्दी पाउडर वगैरह जो भी है, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ये सब गर्म ऑयल में अच्छे से पक जाएं, यानी कि अच्छे से रोस्ट हो जाएं, उनमें कच्चापन ना रहे। तो बस यहाँ पे सारे मसाले डाल के इसे अच्छे से मिक्स करके इसी तरह से छोड़ देंगे। अब जैसे ही ये सारी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो जाएंगी, यानी ऑयल पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा, इसमें दो टेबल स्पून मैं नमक ऐड कर दूंगी। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें, जैसा नमक आप अचार में पसंद करते हो। यहाँ पे आप थोड़ा सा टेस्ट कर लें, अगर आपको कम लगे तो और नमक ऐड कर सकते हैं। अब पूरी तरह से क्योंकि ऑयल ठंडा हो चुका है तो इसमें ऐड कर देंगे जो हमारे आम के पीसेस हैं और अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखा आपने कितना आसान है इसे बनाना, बिल्कुल बस दो चार मसालों को रोस्ट करना होता है और उसे ग्राइंड करना होता है। और आम को भी आप अगर बाहर से कट करवा के ले आएंगे तो आपके लिए ज़्यादा टेंशन नहीं रहेगी आम के अचार को बनाना। और आजकल तो मार्केट में आसानी से आम के पीसेस कट करके दे भी देते हैं, तो आप बाहर से यानी मार्केट से आम को इस तरह से कट करवा के ले आएँ और आसानी से आप घर में आम का अचार बना सकते हैं। अब यहाँ पे आम के अचार को साल भर तक स्टोर करने के लिए यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून जितना विनेगर। इससे आम का अचार जल्दी ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ पे विनेगर डालने से आम का अचार लंबे टाइम तक टिकता है। साथ ही साथ जब आम को आप धुलें तो उसे अच्छे से धूप में और पंखे में सुखा लें ताकि इसमें कोई मॉइस्चर ना रहे, तो आपका आम का अचार साल भर तक टिका रहेगा। और अगली टिप है कि आप जिस कांच के जार में अचार को स्टोर कर रहे हो वो कांच का जार अच्छे से गर्म पानी से धुला हुआ और धूप में सूखा हुआ हो और उसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और आम के अचार को जब आप बॉटल में भरें तो दो तीन दिन धूप दिखाने के बाद इसमें अच्छे से ऊपर तक ऑयल भरें ताकि जो आम के अचार के पीसेज हैं वो ऑयल में अच्छे से डूबे रहें, तो आपका आम का अचार कभी ख़राब नहीं होगा। आम के अचार को धूप दिखाने के लिए यहाँ पे एक पतला सा मलमल का कपड़ा लगाएं और दो दिन की धूप दिखाएँ ताकि aam ka achar अच्छे से गल जाए और फिर आप इसमें ऊपर तक ऑयल भर के इसे स्टोर करें और साल भर तक एंजॉय करें। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.